मुंबई में हार चीजों के भाव बढ़ गए है जैसे कि घासलेट, घासलेट की किमोतों में बढ़ोत्री आ गए है और घासलेट कम दिया जा रहा है इसी महेंगाई की ओज़े से हमारे बस्ती के लोग परिशान है हमको बहुत दिक्कते आ रही है पहले हमारे घर में दस फैमिली है और दस में से हमको पहले बीस लिटर घासलेट मिलेगा अब बीस लिटर में से तेरा लिटर हो गया जब बीस लिटर ही हमको पूरा नहीं होने का महिने में तो आप तो हमको तेरा लिटर में क्या बनाए महिना क्या खाए गास्रीड कम पढ़ रहा है गरीब लोग देखते नहीं गॉर्मेंट कुछ भी नहीं हम लोग चुले भी खाना पागा गुवर्मेंट खुद आके देखे चुले पर कैसा बनाते हैं तो मुझे बताए कि आपके घर में सदेसे कितने हमेरे घर में छे जैने और हमा क गास्रीड अभी इरुवर्मेंट विलता था महिने का अभी 13 लेटर की आई तो हम लोग त्यर लेटर में जमता हैं इसले में चूली पर खाना एक टाइम का बनाते हूँ एक टाइम को इस्ट्व पर बनाती हूँ क्या करेगे भी सरकार के जियार के अनुसार एक एक टीको च कारा आज जरुब देना चाहे जो जियार में भी रिकाह लेकिन वैसा होता नहीं है आज चार व्यक्ति को कि पांच व्यक्ति को सरीफ 10 लीटर रोकल दिया जा रहा है मतलब पांथ लिचर लोग अधीकारीया और यह सब मिलकर फलक आप अम आपामारते हैं हम चाहते हैं कि हमारा गासलेट बढ़े हैं और गासलेट को बढ़े हैं बस यह चाहते हैं गरीबी हटाओ करके सरकर नारा लगाती है लेकिन ऐसे गासलेट विसलेट कम करके तो अभी सरकर को हमको तो ऐसे लग रहा है कि सरकर गरीबों को हटाना चाहती है आप लोगों से लिए तो मैं पूछना चाहता हूँ कि ये क्यों हो रहा है कैसे हो रहा है वह आप जाको उधर संपर करो नहीं है अभी तुम सब कुछ हम देए अच्छे आपको पता है कि क्यों कम हुआ जो आम जनता को तकलिफ हो रहे है उसके बारे में आपका कहना है भारत में जो घासलेट मिलता है वो केवल सरकारी रैशनिंग दुकान में ही मिलता है पर सरकारी रैशनिंग दुकान वालों की मनमानी और घासलेट करने वालों की काला बाजारी से हमारे बस्ती के लोग बहुत परिशान है आम जनता उस दोरे मार से परिशान है और सरकार घासलेट के काला बाजारों को रोक नहीं पार रहे है जिसके कारण बस्ती के गरीब लोगों का जीवन कटिन हो गया है मुंबई से आमुलाल जरे इंडिया अनहड के लिए